A very very good evening everyone. मैं फिर से प्रेजेंट हूँ नाउन का प्रैक्टिस एक्सरसाइज एट लेकर। I hope कि everyone is well and preparing hard for preparing hard to achieve your goal. सारे लोग आ चुके हैं क्या? दिखाइए वहां पे जाके जल्दी से। बहुत सारे लोग घूमने के लिए चले गए होंगे रात्रि में, लेकिन जो भी लोग आ चुके हैं उनको अ वेरी गुड इवनिंग। चलिए मैं बिना डिले किए हुए सेशन की शुरुआत करता हूं। आपका जो बुकलेट है, जो नाउन का सीट मिला है, उसमें कुछ क्वेश्चंस को चेंज किया गया है क्योंकि क्वेश्चंस जो थे रिपीट हो रहे थे, तो उस क्वेश्चन को हटाकर बेहतरीन क्वेश्चन अलग से भी डाला गया है। तो नया वाला पीडीएफ जैसे ही मैं नाउन का कंप्लीट प्रैक्टिस करवा दूंगा तो जो नया जो अपडेटेड क्वेश्चन होगा उसको मैं टेलीग्राम चैनल पे अपलोड करवा दूंगा। ठीक है, चलिए सारे लोग जुड़ चुके हैं जल्दी से। गर्ल्स लोग की संख्या ज़्यादा दिख रहा है क्योंकि इन लोग घूमने नहीं गए होंगे और बॉय लोग तो सब घूम रहा होगा, ऑर्केस्ट्रा देख रहा होगा। चलिए ठीक है, देखो हम भी जाने के लिए सोचे बट इतना भीड़ है कि कौन जाता है। चलिए आपको मैं देख रहा हूँ, यही मेरी खुशी है। चलिए आइए भाई। You will find a lamp post at the front side of the institute. ठीक है, <laughs> भोला कुमार नाच देख रहे हैं, ठीक है देखो वहीं से। You will find a lamp post at the front side. देखिएगा एट the front या बैक हम लोग यूज करते हैं। फ्रंट ऑलरेडी नाउन होता है, इसके साइड इसके साथ साइड क्या होता है, सुपरफ्लुअस होता है। एरर किस पार्ट में है, सेकंड पार्ट में। एरर किस पार्ट में है, सेकंड पार्ट में। इसके साथ हम लोग साइड नहीं लगाएंगे। फ्रंट के साथ या बैक के साथ हम लोग साइड नहीं लगाते हैं, सुपरफ्लुअस होता है। हाँ, फ्रंट के साथ साइड नहीं लगाते, डायरेक्ट बोलते हैं फ्रंट या बैक। आगे चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में। The comedian enthralled everybody with his quick witty as he has closer just the right topic to warm up to the crowd. यहां पे देखिए एरर क्या है, यहां पे his adjective है ना, क्या है, एडजेक्टिव है, और क्विक भी यहाँ पे क्या है, एडजेक्टिव है। दोनों के क्या चीज की रिक्वायरमेंट है, नाउन की। नाउन का रिक्वायरमेंट है और नाउन वीटी नहीं होता है, वीट होता है। इसमें टीवाई नहीं लगेगा, यहाँ टीवाई नहीं लगेगा तो इसको आप पूरे को इरेज करके लिख सकते हैं वीट। वीट मीन्स होता है बुद्धि या समझ।
क्या होता है? बुद्धि या वाकपटुता बोल सकते हैं, वाकपटुता। करा कॉमेडियन जो है ना, प्रत्येक लोग को अपने मतलब वाकपटुता से, अपने बुद्धि से सबको क्या कर लिया, इंथ्रॉल कर लिया, आकर्षित कर लिया, अपनी ओर खींच लिया। तो हिज अपनी बुद्धि या समझ से, तो वीट होगा। अच्छा सर वीटी कोई वर्ड होता है क्या? तो हाँ बिल्कुल होता है भाई, हम बता चुके हैं कि नाउन में जब वाई जोड़ते हैं ना, नाउन में वाई जोड़ते हैं तो ये क्या बन जाता है, एडजेक्टिव बन जाता है, ठीक है। तो ये एडजेक्टिव है, लेकिन यहाँ पे रिक्वायरमेंट किसका है, नाउन का है, तो his quick क्या होगा, वीट होगा। हाँ ठीक है, ज्यादा लेट नहीं है, थोड़ा सा लेट है सतीश कुमार। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू में। देखिए, the infection which causes gums to bleed and teeth to fall out results from the build up of a particular bacteria that is common to most mouths. ध्यान दीजिएगा, कहने का मतलब है कि यहाँ पे एक वर्ड आपको दिख रहा होगा डी पार्ट में, आ यूज किया है, पार्टिकुलर यूज किया है, नाउन फ्रेज है। आ के साथ हम लोग सिंगुलर काउंटेबल नाउन यूज करते हैं। कैसा नाउन? सिंगुलर काउंटेबल नाउन का यूज करना चाहिए। और देखोगे दैट हमारा रिलेटिव प्रोनाउन है जिसका एंटीसीडेंट हमारा यही आ पार्टिकुलर होना चाहिए, पार्टिकुलर के साथ जो बैक्टीरिया आया है, और उसी कारण से इसके साथ सिंगुलर वर्ब का यूज किया है। तो यहाँ पे गलती ये है कि बैक्टीरिया कैसा है, प्लुरल नाउन है। बैक्टीरिया यहाँ पे कैसा नाउन है, प्लुरल नाउन। और आ को क्या चाहिए, सिंगुलर काउंटेबल नाउन चाहिए। कैसा चाहिए? आ को सिंगुलर काउंटेबल नाउन चाहिए, लेकिन पहले से क्या है, पीसीएन। तो इसको करेक्ट करना पड़ेगा और करेक्ट कीजिएगा तो हो जाएगा हमारा क्या, बैक्टीरियम। क्या हो जाएगा भाई, बैक्टीरियम। बैक्टीरियम होगा ना, तो बैक्टीरिया गलत है, सही क्या है, बैक्टीरियम। एरर किस पार्ट में है? एरर आपका हो गया डी पार्ट में। किस पार्ट में भाई, डी पार्ट में। और इसी बैक्टीरियम के लिए रिलेटिव प्रोनाउन that आया है, जिस कारण से वर्ब हम लोग क्या यूज किया, आ, किए हैं, सिंगुलर वर्ब is use किए हैं। हाँ सारे भाई का आंसर बिल्कुल सही है, दैट is होगा, लेकिन आपका एरर जो है मेनली बैक्टीरिया नहीं, क्या होगा, बैक्टीरियम होगा। आपको पढ़ाया गया है कुछ ऐसे लैटिन नाउन्स होते हैं जिसके अंत में यूएम होते हैं, का प्लूरल बनाकर, प्लूरल बनाने के लिए यूएम को हटाकर क्या लिखते हैं, आ लिखते हैं। तो बैक्टीरियम का प्लूरल बैक्टीरिया है, लेकिन यहाँ पे रिक्वायरमेंट सिंगुलर नाउन का है तो बैक्टीरियम होगा। उम्मीद करते हैं सारे लोग को समझ पाए होंगे। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। The company decision to issue bonus shares clearly indicates the management, management's confident about the क्या है, फ्यूचर। यहाँ पे देखिएगा एपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग दो जगह किया है, यहाँ पे भी एपोस्ट्रोफी एस यूज किया है, यहाँ पे भी एपोस्ट्रोफी एस यूज किया है। आप समझते होंगे कि एपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग या फिर ऑफ का प्रयोग पजेशन दर्शाने के लिए होता है। क्या चीज दर्शाने के लिए? पजेशन दर्शाने के लिए। एपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग पर्सन्स के लिए होता है या लिविंग थिंग के लिए होता है, सजीव के लिए होता है। और इसके बाद हम लोग हमेशा क्या यूज करते हैं, नाउन यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं, नाउन।
नाउन नहीं यूज करोगे तो आप जेरंड का भी यूज कर सकते हैं। जेरंड भी क्या होता है, नाउन इक्विवेलेंट ही होता है। तो जेरंड वो होगा जब भर में आईएनजी लगाएंगे और उसका मीनिंग निकलेगा क्रिया प्लस ना। तो चलिए जेरंड होगा तो देखा जाएगा, यहाँ हम लोग नाउन पे फोकस करेंगे। तो मैंने आ, एक बात और है कि एपोस्ट्रोफी एस सजीव के साथ लगता है, तो सर कंपनी तो निर्जीव है। एक चीज आपको बताया गया होगा कि जब निर्जीव को पर्सनिफिकेशन कर दिया जाता है, मानवीकरण कर दिया जाता है, सजीवीकरण कर दिया जाता है, तो निर्जीव में भी एपोस्ट्रोफी एस बिल्कुल सही होता है। डिसीजन जब भी बोलते हैं तो डिसीजन लिविंग थिंग पर्सन लेता है, मानव लेता है, लेकिन यहाँ पे डिसीजन को कंपनी से रिलेट किया है तो इस कंपनी को मानवीकरण कर दिया है, इसलिए कंपनी एपोस्ट्रोफी एस डिसीजन बिल्कुल सही है। डिसीजन हमारा क्या है, नाउन है। पजेशन जब भी दर्शाया जाएगा तो नाउन पे दर्शाया जाएगा। To issue bonus share clearly indicates the managements, यहाँ भी एपोस्ट्रोफी एस है डियर। कॉन्फिडेंट, कॉन्फिडेंट या कॉन्फिडेंस की बात करते हैं तो हमारा जो सेंस आता है सजीव का आता है, लिविंग थिंग का सेंस आता है। तो एपोस्ट्रोफी एस के बाद क्या चाहिए, नाउन चाहिए। क्या चाहिए, नाउन चाहिए। और आपको एक्सरसाइज सेवन में बताया गया है कि अगर अंत में एनटी होता है तो एडजेक्टिव होता है, तो नाउन बनाने के लिए सी आर टी को चेंज कर देते हैं सी में। तो एरर किस पार्ट में है, सी पार्ट में। मैनेजमेंट्स कॉन्फिडेंट नहीं होगा, क्या होगा, कॉन्फिडेंस होगा। अविनाश कुमार बिल्कुल सही है, कॉन्फिडेंस होगा भाई। चलिए sir, how should I appreciate you, मैं नहीं जानता हूं, ये तो केवल आप जानते हैं कि आपको कैसे अप्रिसिएट करना है मुझे, ठीक है। चलिए अप्रिसिएशन तब दीजिएगा जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा, आप जॉब लेकर आएंगे, ठीक है। उसके बाद हम डिजर्व करते हैं, अभी डिजर्व नहीं करते आपके अप्रिसिएशन। आगे चलिएगा क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए। If a student needs, a student singular है भाई तो नीड्स बिल्कुल सही है। एडवाइसेस नहीं होगा, क्या होगा, एडवाइस होगा। एरर किस पार्ट में है, फर्स्ट पार्ट में। एडवाइस मीन्स सलाह होता है, क्या होता है, एडवाइस मीन्स सलाह होता है ना, एडवाइस मीन्स सलाह होता है। और जब इसका मीनिंग सलाह होता है तो ये अनकाउंटेबल नाउन होता है, इसका प्लुरल संभव नहीं होता। लेकिन हाँ, एडवाइस में आप एस भी लगा सकते हैं, और जब एडवाइस में एस लगाते हैं तो इसका मीनिंग चेंज हो जाता है और इसका मीनिंग होता है सूचनाएं। जैसे अभी तक हेडक्वार्टर से कोई भी एडवाइसेस नहीं मिला है, इसका मतलब है कोई सूचनाएं अभी तक प्राप्त नहीं हुआ है। तो एडवाइसेस का मतलब सूचनाएं होता है और एडवाइस का मतलब क्या होता है, सलाह होता है। यहाँ पे देखते हैं क्या चीज़ का सेंस है। यदि आ, कह रहा है कि कोई भी स्टूडेंट को क्या चाहिए, सलाह की जरूरत होती है अबाउट कैरियर्स। ध्यान दीजिएगा, किसी विद्यार्थी को कैरियर बनाना होता है तो उन्हें विशेषकर पता नहीं चलता कि हमको क्या करना है, किस डायरेक्शन में काम करना है, कौन से कंटेंट को फॉलो करना है, कौन से कंटेंट्स को फॉलो करना है, तो ये सब चीज़ का पता नहीं चलता है। तो या तो उनके सीनियर या तो उनके टीचर या तो उनके पेरेंट्स क्या करते हैं, एडवाइस करते हैं कि आपको इस डायरेक्शन में काम करना चाहिए। तो विद्यार्थी को क्या चीज़ की जरूरत है, सूचनाएं की या फिर सलाह की? तो आपने बोला किसका, सलाह का। तो यहाँ पे एडवाइसेस नहीं, क्या होगा, एडवाइस होगा। ही और she should consult the careers officers, ठीक है। आगे चलिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स में है the actress believes in being fit and feels that there are too much hype around zero size. ठीक है, आप समझते होंगे कि एक्ट्रेस को जो होता है ना जीरो साइज ज्यादा पसंद आता है, जीरो साइज के आप समझते होंगे। ध्यान दीजिएगा ये जो मच लगाया हुआ है एक क्वांटिटी डिनोटिंग एडजेक्टिव है, और क्वांटिटी डिनोटिंग एडजेक्टिव है तो हाइप हमारा अनकाउंटेबल नाउन है। तो ये पूरा का जो हो गया ना ये सिंगुलर हो गया। क्या ये क्या हो गया? सिंगुलर हो गया। और जब ये सिंगुलर हो गया तो देयर क्या है हमारा एडवर्ब हो गया। अब देयर के बाद जो वर्ब आता है वो सिंगुलर होगा कि प्लुरल, इसका फैसला सब्जेक्ट करेगा, ये बाद में होगा। तो ये सिंगुलर है तो यहाँ पे सिंगुलर वर्ब यूज होना चाहिए, तो आर नहीं क्या होगा, इज होगा। जैसे there is a girl in the room होगा, लेकिन there are five girls in the room होगा। ठीक है, there is a pen on the table होगा, जबकि there are ten pens on the table होगा। तो देयर के साथ जो वर्ब यूज करते हैं ना वो डिपेंड करता है नाउन पे कि आप किस नाउन के लिए इसका यूज किए हैं। देयर का प्रयोग विशेष करके किसी नाउन के लोकेशन को दर्शाने के लिए होता है। जैसे अयोध्या में एक राजा रहते थे तो देयर का आप यूज करिएगा, there was a king in क्या हो गया, अयोध्या। गांधी मैदान में कल एक लड़की थी तो there was a girl in Gandhi Maidan. तो लोकेशन को डिनोट करने के लिए हम लोग देयर का शुरुआत करते हैं, एडवर्ब होता है। ये वर्ब का फैसला नहीं करता, वर्ब को डिसाइड नहीं करता, वर्ब को डिसाइड सब्जेक्ट करता है और सब्जेक्ट बाद में होता है। इस प्रकार का स्ट्रक्चर को इन्वर्जन बोला जाता है। आगे चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन में। Many people have the perception that the affluent. आपको हम बताएंगे, बताए हैं कि बाबू दो वर्ड एक जैसा मिले, एफ्लुएंट है एक वर्ड हमारा, और अगर आपका वोकेबुलरी स्ट्रांग है तो ये वर्ड भी जानते होंगे, आपको पढ़ाए पढ़ाया जाएगा, जल्दी सीरीज होने वाला है रूट वर्ड वोकेबुलरी का, उसमें हम चीज़ों को आपको कंटिन्यू करके बताएंगे, चीज़ों को सीरीज बाय सीरीज बताएंगे। एफ्लुएंस, एफ्लुएंस आपको डेली बताया जा रहा है कि दो वर्ड मिलता है, अंत में एंटी है तो एडजेक्टिव है, और अगर अंत में सी है तो हमारा क्या है, नाउन है, जानते हो ना। तो कह रहा है कि दा प्लस, अच्छा ये हमारा क्या हो गया भाई लोग, दा प्लस एडजेक्टिव हो गया, ठीक है, दा प्लस एडजेक्टिव। आप जानते हैं कि दा प्लस जो एडजेक्टिव होता है ऑलवेज प्लूरल होता है क्या, ऑलवेज प्लूरल होता है क्या, ये ऑलवेज प्लूरल होता है, ऑलवेज प्लूरल। अरे एफ्लुएंट मतलब समृद्ध होता है और एफ्लुएंस मतलब समृद्धि होता है। तो कहला कि समृद्ध लोग, अमीर लोग क्या होते हैं, सबसे ज्यादा खुश होते हैं, कहाँ, इस धरती पे। तो ये प्लूरल है तो यहाँ पे इज नहीं, क्या होगा, आर हो, क्या होगा, आर होगा।
ठीक है, बहुत सारे लोग के पास ऐसा परसेप्शन है कि जो समृद्ध लोग हैं इस धरती पे क्या रहते हैं, सबसे ज्यादा खुश होते हैं। तो इज नहीं क्या होगा, आर होगा। अच्छा, आप लोग ये भी सोच रहे होंगे कि सर आर्टिकल के बाद तो आपने पढ़ाया है कि नाउन आएगा तो एडजेक्टिव कैसे आ गया। तो बाबू दा के बाद एडजेक्टिव भी आ सकता है और दा के बाद नाउन भी आएगा। वो डिपेंड करता है कि किस चीज का रिक्वायरमेंट है। दा प्लस एडजेक्टिव इंटायर या होल कम्युनिटी को इंडिकेट करता है, दर्शाता है, और होल कम्युनिटी को, इंटायर कम्युनिटी को दर्शाएगा तो ये हमेशा हमेशा के लिए प्लूरल रहेगा और बाहर भी क्या लेगा, प्लूरल लेगा। जैसे अमीर लोग दा रिच हो गया, गरीब लोग दा पुअर हो गया, अंधे लोग दा ब्लाइंड हो गया, उसी प्रकार से समृद्ध लोग के लिए दा अफ्लुएंट हो गया। हाँ, Anita Kumari always plural, Nityanand yes, ठीक है भाई। आनंद कुमार का भी आंसर है आर। आगे चलिएगा, द एंग्री मॉब, एक होता है मॉब और एक होता है क्राउड। सिंपल भीड़ को हम लोग क्राउड बोलते हैं जो एग्रेसिव नहीं होते हैं, और जो भीड़ हमारा एग्रेसिव होता है, जो एंग्री होता है, उसको मॉब बोलते हैं। तो मॉब ऑलरेडी एंग्री होता है, तो फिर से इसके साथ एंग्री का प्रयोग करना सुपरफ्लुअस है। जैसे रिटर्न में बैक ऑलरेडी होता है, रिटर्न में अगेन ऑलरेडी होता है, कजन में सिस्टर और ब्रदर ऑलरेडी होता है, उसी प्रकार से मॉब का मतलब ही होता है एंग्री क्राउड। इसमें एंग्री ऑलरेडी पहले से इंक्लूड है, तो जब एंग्री पहले से मॉब में इंक्लूड है तो इसके साथ एंग्री का प्रयोग करना क्या है, सुपरफ्लुअस है। एंग्री सुपरफ्लुअस है। हाँ, स्नेहा किशोर वर्मा बिल्कुल सही है। आगे चलिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। At least those who belong to the same profession must live amicably as they are brothers and abound however professional in nature does exist among them. बताओगे कि इसमें एरर क्या है? अच्छा क्वेश्चन है, आपको पता चल रहा है क्या? आप आंसर बताएं। क्या हाल है? मस्त है भाई, बताओ जल्दी से, कोई बताएंगे क्या? जल्दी से रिप्लाई करें। ए बताने से थोड़े ना होता है, आपको बताना पड़ेगा एरर क्या है। मुझे मूर्ख समझें क्या? सब लोग ये बता रहे हैं, जल्दी से बताओ। बिलोंग्स होगा, रंजू बोल रही है बिलोंग्स होगा, सब जान लेंगे मेरा। इतना बेहतरीन तरीका से पढ़ाया गया है फिर भी आपका कौन से बेहतर नहीं होता है, गुस्सा आता है मुझे, कैसे करोगे CGL? चलो देखो, एटलीस्ट कम से कम फ्रेज है, दोज यहाँ पे क्या है, प्लूरल है, दोज क्या है, प्लूरल है, और एक क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन है। रिलेटिव प्रोनाउन हु ही क्या है, दोज है, और दोज ही क्या है, हु है। तो इसके साथ belong to the same profession, ए यहां से यहां तक, यहां से यहां तक एक क्लाउज है, तो बताओगे हु में दोज इंक्लूड है तो बिलोंग्स कैसे होगा? बिलोंग तो सही है ना, हु यहाँ पे प्लूरल का काम कर रहा है क्योंकि हु में क्या है, दोज है, तो who belong to the same profession बिल्कुल सही है। और फिर ध्यान दीजिएगा ये दोज के लिए हमारा क्या आया है, मस्ट आया है, तो मस्ट मॉडल है तो सिंगुलर प्लूरल का तो फंडा रहा नहीं। मस्ट मॉडल है तो इसके बाद हमेशा भी वन आएगा, तो ये भी सही है, ठीक है। लीव हमारा क्या है, वर्ब है, वर्ब को क्वालिफाई एडवर्ब करता है, तो एमिकेबली भी क्या है, एडवर्ब है। अंत में एलवाई लगा हुआ है, मित्रवत, मैत्रीपूर्ण तरीका से। एज कंजंक्शन है क्योंकि वे लोग क्या होते हैं, ब्रदर्स होते हैं, भाई वाले, आ, मतलब दे। अब ध्यान दीजिएगा इन लोग के लिए, दोज के लिए क्या यूज किया गया है, दे यूज किया गया है। दे ही ब्रदर्स है, ब्रदर्स ही क्या है, दे है। तो सेम प्रोफेशन से जो बिलोंग करते हैं और मैत्रीपूर्ण रहते हैं वे सब क्या है, भाई भाई हैं। वे लोग क्या हैं, भाई भाई हैं। लेकिन बताइएगा सेम प्रोफेशन और मैत्रीपूर्ण से रहते हैं तो ब्लड रिलेशन थोड़े ना है, आपसी समझौता के भाई हैं, और आपसी समझौता के भाई हैं तो ब्रदर्स थोड़े ना होगा। सही क्या होगा, ब्रदरेन होगा ना। पढ़ाया तो गया है, पढ़ाया तो गया है। आनंद कुमार का बिल्कुल सही जवाब आया है, लेकिन आपका स्पेलिंग गलत है छोटू। ब्रदरेन होगा, क्या होगा, ब्रदरेन। ब्लड रिलेशन के भाई हों, सेम पेरेंट्स के भाई हों तो उनको हम लोग ब्रदर्स बोलते हैं, और आपसी समझौता के भाई हों तो उनको क्या बोलते हैं, ब्रदरेन बोलते हैं। या प्रोफेशन में सेम है या मैत्रीपूर्ण से रहता है, वे लोग भाई भाई हैं तो ब्रदर्स नहीं क्या होगा, ब्रदरेन होगा। चलिए गलती होता है, दोबारा गलती नहीं होगा। आगे बढ़िएगा नेक्स्ट क्वेश्चन में। Students should not take part in party politics and political demonstration as they interfere in serious studies. Studies होगा ना, अध्ययन के सेंस में हम लोग स्टडी वर्ड का यूज नहीं करते। सही क्या होता है, स्टडीज। किसी पार्टिकुलर विषय का अध्ययन के लिए क्या यूज करते हैं, study. The study of insects is called entomology. ठीक है, तो किसी पार्टिकुलर विषय विशेष वस्तु का अध्ययन को स्टडी बोलते हैं, और ऐसे एजुकेशन अध्ययन के सेंस में हम लोग क्या यूज करते हैं, स्टडीज यूज करते हैं अध्ययन के सेंस में। हाँ बिल्कुल सही है, सारे लोग का जवाब बिल्कुल सही है, स्टडीज होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। जिस क्वेश्चन को मैं कम एक्सप्लेन कर रहा हूं इसका मतलब है कि उसे मैं पहले एक्सप्लेन कर चुका हूं पहले वाले एक्सरसाइज में। It is strictly prohibited from going out in a windy weather because going out may be life threatening. अब देखो क्या कह रहा है, कह रहा है कि यह मतलब स्ट्रिक्ट रूप से, सख्त रूप से मना किया गया है बाहर जाने के लिए, मतलब इस प्रकार के तूफान भरा मौसम में बाहर जाने के लिए सख्त मना है, क्योंकि बाहर जाना हो सकता है कि लाइफ का एक खतरा हो सकता है। तो ध्यान दीजिएगा, बिकॉज कंजंक्शन है, गोइंग यहाँ पे जेरंड है, आउट यहाँ पे एडवर्ब आ रहा है, गोइंग आउट बिल्कुल सही है, मे के बाद भी वन आएगा और यहाँ पे लाइफ थ्रेटनिंग भी बिल्कुल सही है। तो बताओगे कि इसमें एरर क्या है, जल्दी से आप बताएं।
मेला घूमने में अब मन नहीं लगता है, केवल पढ़ाने में ही मुझे मन लगता है। आप लोग घूम लीजिए, आप लोग बच्चे हैं, आप लोग को घूमना चाहिए, लेकिन पढ़ कर जाना, उसके बाद घूम लेना। अब मुझे बुजुर्ग में नहीं समझ लीजिएगा, अभी मैं भी यंग हूँ, लेकिन समय से सब कुछ होता है। जाएंगे रात्रि दस बजे ग्यारह बजे घूम लेंगे। चलिए जल्दी बताओ। हाँ पढ़ कर जाना भोला जी, कोई नहीं है बताने वाले लोग, जो बताएगा उसे ढेर सारा पैसा मिलेगा मेला घूमने के लिए दशहरा में। कोई नहीं। हम दिल्ली से हैं, वेलकम भाई रोहित शर्मा, वेलकम। दिल्ली में भी अपने चैनल का प्रचार कीजिए Pankaj English का, सब कुछ अवेलेबल करवाया जाएगा। चलो सारे लोग का आंसर बिल्कुल गलत है। एक बता रहे हैं किशोर वर्मा जी की वाइंड होगा, विंड होगा, बिल्कुल गलत है आंसर आपका, बिल्कुल गलत है, कोई नहीं पढ़ती है। वेदर हमारा क्या है? नाउन है। क्या है? नाउन है, और नाउन के पहले एडजेक्टिव आता है, और विंडी एडजेक्टिव ही तो है, पागल है क्या? हमारा विंड जो है नाउन है, विंड क्या है? नाउन है। और आपको बार बार बताया जा रहा है कि नाउन में अगर वाई जोड़ दें तो एडजेक्टिव होता है। क्या होता है? एडजेक्टिव। तो आप विंड थोड़े ना यूज करोगे, विंडी सही है। लेकिन एक बात समझिएगा कि एक कैसा नाउन है? अनकाउंटेबल नाउन, और अनकाउंटेबल नाउन के साथ आर्टिकल का यूज नहीं होता है। एरर थर्ड पार्ट में है, कोई तो नहीं बताया था। चलिए गलती करवा दी ना, आपका गलती होगा ना तो मुझे मजा आएगा, नहीं तो आपको एटीट्यूड आ जाएगा, सीखने की भूख खत्म हो जाएगी। क्वेश्चंस तो गलती होना चाहिए, लेकिन हाँ मतलब आपको इस लेवल तक प्रैक्टिस करवा देंगे कि एग्जाम में आपको नया क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा। ठीक है, आ नहीं होगा। वेदर क्या है? वेदर अनकाउंटेबल नाउन है, इसके साथ आर्टिकल का यूज नहीं होगा। अनकाउंटेबल नाउन के पहले आर्टिकल का यूज नहीं होगा। आगे चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। You can not imagine that I have been in the teaching line for more than five years. चलिए आपको समय मिला बीस सेकेंड, जल्दी बताएं। चलो मैं बताता हूं, देखो अब बहुत लोग का जो रिप्लाई है वो गलत हो जा रहा है, तो बहुत लोग ऑप्शन के थ्रू जा रहा है। ठीक है, अब तो कोई आंसर ही नहीं बता रहा है, डायरेक्ट ऑप्शन के थ्रू जा रहा है। नित्यानंद दा बता रहे हैं। चलो You can not imagine that I have been in teaching line for more than five years. कह रहा है कि तुम इमेजिन भी नहीं कर सकते हो कि कि मैं मैं पाँच साल से ज्यादा से भी टीचिंग लाइन में हूँ, टीचिंग लाइन में हूँ। सत्यम बोल रहे हैं कि ईयर्स होगा, देख लेते हैं ईयर कहाँ है। अच्छा, बहुत सारे लोग पागल हैं क्या, फाइव के बाद ईयर्स में एस नहीं लगाओगे ना तो सारे English के क्लासेस बंद हो जाएंगे भाई। आप क्या यही चाहते हैं क्या? फाइव के बाद जो नाउन आएगा ना वो हमेशा प्लूरल आएगा। ईयर्स तो बिल्कुल सही है भाई, इसको कोई गलती ठहरा ही नहीं सकता। हाँ, ईयर के बाद कोई नाउन आता तो ईयर में हम लोग एस नहीं लगा सकते थे। फाइव ईयर क्या होता, जैसे फाइव ईयर प्लान। हाँ, एक का आंसर बिल्कुल सही आया है स्नेहा किशोर वर्मा का। टीचिंग लाइन नहीं होता है, टीचिंग प्रोफेशन होता है, ठीक है, याद रखना भाई लोग। ये थोड़ा आपके इमेजिनेशन के बियॉन्ड था, आप कहीं और सोच रहे थे, लेकिन एक फिक्स एक्सप्रेशन है, लोग बोलचाल की भाषा में, इनफॉर्मल English में टीचिंग लाइन बोल देता है। आप पूरा धड़ल्ले से बोलता है कि मुझे टीचिंग लाइन बहुत पसंद है, इसीलिए मैं टीचिंग लाइन को चुना। एक ग्रामेटिकली गलत है, टीचिंग लाइन बोलना गलत है, ग्रामेटिकली क्या सही है? टीचिंग प्रोफेशन। क्या सही है? Teaching profession. <laughs> कौन पिए हुए है, कैसे कैसे लोग हैं, दशहरा में कौन पीता है यार। चलिए, बिहार में तो बंद है शराब। आगे चलो। अ फ्यू डेज अगो, कुछ दिन पहले की बात है, उधार received a ten pages letter, एक लेटर प्राप्त की है तो आ लेटर बिल्कुल सही है, ये सिंगुलर नाउन होगा। टेन पेजेस के लिए आया है तो टेन पेजेस भी बिल्कुल सही है, लेकिन नाउन के पहले आया है तो बेचारा मजबूर हो गया, अब इसमें एस नहीं लगेगा। सी पार्ट मिरर है, सी पार्ट मिरर है। आई लव यू टू भाई। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए, people who enjoy these kind of activities, activities बोला है एक से ज्यादा है, और यहाँ पे एक आपको यूज किया गया है एडजेक्टिव, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव these, और दीज के बाद आपको पढ़ाया गया होगा कि हमेशा पीसीएन होता है, और पीसीएन होता है तो काइंड में क्या लगेगा, एस लगेगा क्या, तो these kinds of activities होगा। बहुत सारे लोग तो सोच रहे होंगे कि सर दिस काइंड कर देते हैं, दिस काइंड नहीं कर सकते हैं क्योंकि एक्टिविटीज प्लूरल है तो काइंड्स करना पड़ेगा, आप दीज को दिस से रिप्लेस नहीं कर सकते। हाँ काइंड्स होगा, सारे लोग का बिल्कुल सही है। संजीव कुमार का गलत है, पेज, हाँ अच्छा पहले वाले क्वेश्चन का बता रहे हैं, बिल्कुल सही है, हाँ काइंड्स होगा। अजय कुमार। आगे देखिए next question, question number fifteen.
One must drive carefully as this cross road is dangerous. कह रहा है कि प्रत्येक लोग को केयरफुली ध्यान पूर्वक से अवश्य चलाना चाहिए क्योंकि जो चौराहा है ना बहुत खतरनाक है। ठीक है ना कि दिस के बाद सिंगुलर नाउन आएगा, क्रॉस रोड सही है, ये सिंगुलर है, सिंगुलर नाउन यहाँ पे यूज होना चाहिए, सिंगुलर नाउन। वर्ब भी क्या यूज होगा, सिंगुलर वर्ब। तो बताओ सब तो सही है, this cross road is dangerous सही है, वन ध्यान दीजिए प्रत्येक के सेंस में आता, मस्ट मॉडल है, ड्राइव ही वन है और ड्राइव को क्वालिफाई करने वाला एडवर्ब होता है, तो ये भी बिल्कुल सही है। चलो आप लोग बताओ तो जाने कि इसमें एरर क्या है। हाँ बिल्कुल सही है, क्रॉस रोड्स होगा भोला जी, क्रॉस रोड में एस लगाओ। चौराहा का English जो मीनिंग होता है ना वो क्रॉस रोड्स होता है, और ये क्रॉस रोड सिंगुलर भी होता है और प्लूरल भी होता है। तो सर एस लगा दिए तुम कैसे समझें कि सिंगुलर है? देखो यहाँ पे डिटर्मिनर आया हुआ है क्या, दिस, और दिस ये बता रहा है कि क्रॉस रोड को किस सेंस में यूज किया गया है, सिंगुलर सेंस में, तो आपको इज लगेगा। चौराहा का अंग्रेजी क्या होता है, क्रॉस रोड्स होता है। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, all his offsprings are courteous as well as studies. कुछ लोग बोल रहे हैं पी का चला, चलाना चाहिए, हम नाम देख लिए हैं ब्यूटी सागर, ठीक है, आप कहीं पी नहीं ना लिए हैं मेला घूमते घूमते। देखिए इधर, all his offsprings are courteous as well as studies. देखोगे यहाँ पे ऑल के साथ प्लूरल नाउन चाहिए, ठीक है, ऑल के साथ क्या चाहिए, प्लूरल नाउन चाहिए ना, ठीक है, या ऑल के साथ आप सिंगुलर का अनकाउंटेबल नाउन भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ऑल के साथ प्लूरल नाउन भी सही है, अनकाउंटेबल नाउन भी सही है, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि नाउन चाहिए। लेकिन ऑफ स्प्रिंग सिंगुलर प्लूरल दोनों होता है, इसमें एस नहीं लगेगा। ऑफ स्प्रिंग का ही सिनोनिम होता है, ऑफ स्प्रिंग का ही सिनोनिम होता है इशू। क्या होता है, इशू, इशू। और ये दोनों सिंगुलर प्लूरल दोनों होते हैं। इसमें अगर कोई एस लगाता है तो एक कॉमन एरर है, दोनों में एस का प्रयोग नहीं होगा। इसमें भी एस कॉमन एरर है और इसमें भी एस नहीं लगेगा। आपको कुछ वर्ड पढ़ाया पढ़ाया गया है, कुछ वर्ड पढ़ाया गया है कि सिंगुलर प्लूरल दोनों होता है। हाँ, प्रोगेनी है जिसका मतलब बाल बच्चे होता है, तो इशू बोलिए या ऑफ स्प्रिंग बोलिए, हमेशा सिंगुलर फॉर्म में यूज होगा, तो इसमें एस लगाना गलत है, एरर बी पार्ट में। आगे चलिए, my earnings is not sufficient. यहाँ पे अर्निंग्स का मतलब क्या है, आय है, और जब अर्निंग्स का मतलब आय होता है या फिर अर्निंग्स मीन्स आय होता है, ये ऑलवेज प्लूरल होता है। ये ऑलवेज क्या होता है, प्लूरल, तो बाहर भी प्लूरल लेगा तो इज नहीं क्या होगा, आर होगा। एरर किस पार्ट में है, बी पार्ट में। एरर किस पार्ट में है, बी पार्ट में। हाँ भोला जी बिल्कुल सही है, अर्निंग्स मीन्स आय होता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
Identifying natural and developing an employee's talent is among the most important task. ध्यान दीजिएगा, एमंग हमारा क्या है, प्रीपोजिशन, और आप जानते हैं कि बिटवीन भी प्रीपोजिशन है और एमंग भी प्रीपोजिशन है, लेकिन बिटवीन का मतलब ही के बीच में और एमंग का मतलब ही क्या होता है, के बीच में। लेकिन बिटवीन दो के लिए यूज होता है, दो के लिए, और एमंग जो होता है दो से ज्यादा के लिए यूज होता है। तो बिटवीन के बाद भी हमेशा प्लूरल नाउन चाहिए और एमंग के बाद भी हमारा हमेशा क्या चाहिए, प्लूरल नाउन चाहिए, ठीक है, प्लूरल नाउन चाहिए। जैसे मैं मम्मी पापा के बीच में बैठा हुआ था तो I was sitting between my father and क्या हो गया, मदर। जब क्लास चल रही थी तो मैं अपने विद्यार्थियों के बीच में खड़ा था तो I was standing among my students. तो एमंग के बाद प्लूरल नाउन चाहिए, तो एमंग के बाद प्लूरल नाउन चाहिए तो टास्क नहीं क्या होगा, टास्क होगा, टास्क में एस लगेगा। चलो आओ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 14, टू समन्स। आपको पढ़ाया गया है कि समन्स सिंगुलर काउंटेबल नाउन है। समन्स क्या है, सिंगुलर काउंटेबल नाउन है ना, जिसका मतलब बुलावा होता है। कोर्ट किसी को हाजिर होने का जो आदेश देता है उसी को समन्स बोलते हैं। तो ये सिंगुलर काउंटेबल है और टू के बाद आने वाला नाउन हर हाल में पीसीएन होगा, और जब ये प्लूरल काउंटेबल नाउन हो जाएगा तो इसमें अलग से ईएस लगाना पड़ेगा, एरर फर्स्ट पार्ट में है। तो टू समन्स नहीं होगा, टू समन्सेस होगा। हाँ बिल्कुल सही है, टू समन्सेस। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन में, question number 20, the Vaidyas have been living here for about a क्या है, डिकेड। कह रहा है कि वैद्या परिवार, वैद्या परिवार जो है लगभग 10 साल से यहाँ पे रह रहे हैं। तो द प्लस प्लूरल सरनेम क्या दर्शाता है, फैमिली को। याद रहे, the plus plural surname, the plus plural surnames, surnames ये जो होता है ना, ये जो होता है ये फैमिली को दर्शाता है, और ये प्लूरल होता है, भर भी क्या लेता है, प्लूरल। और ध्यान दीजिएगा क्या दर्शाता है, फैमिली को। किसको, फैमिली को। जैसे आ, गुप्ता परिवार गया में रह रहे हैं तो हम बोलेंगे द गुप्ता नहीं, द गुप्ताज। द गुप्ताज क्या होगा, इज नहीं आर होगा, आर लिविंग क्या होगा, गया। कपूर परिवार बोलेंगे तो द कपूर्स हो जाएगा। उसी प्रकार से वैद्या परिवार बोल रहे हैं तो द प्लस प्लूरल सरनेम होगा। तो यहाँ पे फैमिली को दर्शाने के लिए द प्लस वैद्या में अपस्ट्रोफियस नहीं बल्कि एस लगाना पड़ेगा, एरर फर्स्ट पार्ट में। हाँ मंटू कुमार का बिल्कुल सही है, अपस्ट्रोफी एस नहीं होगा, एस होगा। रंजू का भी बिल्कुल सही है, अपस्ट्रोफी एस नहीं एस होगा।
आगे चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्यों, आज का लास्ट क्वेश्चन है। देखिए, अच्छा अच्छा, भोला कुमार द यादव परिवार, ठीक है यादव परिवार, खुश रहो भाई, the Yadavs. From my hotel I could see that a flock of deer. That यहाँ पे क्या है? कंजंक्शन है। दैट क्या है? कंजंक्शन है। अ फ्लॉक ऑफ बर्ड्स, पक्षियों को झुंड को क्या बोलते हैं? फ्लॉक बोलते हैं। ठीक है, क्या है? प्रीपोजिशन है। प्रीपोजिशन से दो वर्ड जुड़ा हो तो वर्ब का फैसला पहले वाला किया जाएगा, पहले वाला करेगा। तो आप फ्लॉक बताइए ना, सिंगुलर है ना, पक्षी तो जरूर एक से ज्यादा है लेकिन झुंड तो एक ही जा रहा है, तो आप फ्लॉक सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर लेगा, तो वर नहीं क्या होगा? वाज होगा। क्या होगा? वाज होगा। गलती किस पार्ट में है? लास्ट में, डी में। हाँ वाज होगा, बिल्कुल सही है सबका। तो ये सेशन में 21 क्वेश्चंस करवाया गया, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस का सिलेक्शन लिया गया था। इसके बाद फिर से आपको करवाया जा रहा है एक्सरसाइज 9, तो सारे लोग बने रहिए, कहीं जाइएगा नहीं, ठीक है। वर नहीं क्या होगा? वाज होगा, ठीक है। इस वीडियो में यहीं तक। कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको सेशन कैसा लगा, सारा क्वेश्चन मैं समझा पाया अच्छा से कि समझा नहीं पाया। आप हाँ या ना में कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। इस वीडियो में यहीं तक। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।